अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। आज की जो रेसिपी है वो है हलीम की रेसिपी, daleem haleem जो भी कहते हैं आप लोग। और ये मैंने ली है जी, इसमें मैंने वन कप चने की दाल, वन कप मैंने लिया है गंदम, और एक कप ही मैंने इसके अंदर, मतलब एक से कम थोड़ा, ठीक है ना, यानी पौना कप कर लें चावल लिए हैं। बाकी इसके अंदर मसूर की मसूर की, मूंग की और माश की दाल, ये सब जो है ना ये हैं हाफ़ हाफ़ कप, ठीक है। तो ये मैंने इसकी क्वांटिटी ली है और इसको मैंने ओवरनाइट भिगो दिया था और सबको मैंने इकट्ठे ही भिगोया था, सही है, मतलब मैंने इसको अलग अलग नहीं किया था। ये सब साथ में ही हो जाते हैं। और देखें ये वाला कप है जिसमें मैंने गंदम, मैं आपको बता रही हूँ कि वन कप और चने की दाल वन कप, लेकिन मतलब बनाने के बाद मुझे ऐसे फ़ील हुआ ना कि चने की दाल को तो चलो ठीक है वन कप होना चाहिए था, बट गंदम को जो है ना वो हाफ़ कप का मेजरमेंट सही रहेगा, तो आप लोग गंदम इसमें हाफ़ कप ही लीजिएगा। ये जी मैंने इसको डाल दिया कुकर में। इसे मैं जो है वो वन टीस्पून इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हल्दी, और डालूँगी अब मैं इसके अंदर नमक, ठीक है, वन टीस्पून, क्योंकि हमें बाद में जो है ना वो उसके अंदर भी ऐड करना है ना, क्या कहते हैं उसको, इसका जो चिकन बनेगा, तो इस वजह से हाथ रोक के ही ऐड कीजिएगा। और थोड़ी सी जो है ना हम इसके अंदर रेड मिर्चें ऐड करें, तो यहाँ पे सब कुछ हाथ रोक के ऐड करें क्योंकि हम जो है बाद में भी ऐड करने वाले हैं, सो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। <clears throat> ये देख लें जी, अब मैंने चूल्हा इसके नीचे ऑन कर दिया है और अब ये पकता रहेगा। अच्छा, ये जो है वो थ्री टू फोर टेबल स्पून जो है ना वो अदरक लहसुन का पेस्ट था, एक आ, बड़ी प्याज थी, वन के जी चिकन बोनलेस और सेवन टेबल स्पून मैंने इसके अंदर लिया है हलीम मसाला, ठीक है। किसी भी ब्रांड का ले लीजिए, नेशनल का या किसी का भी। अदरक इसमें ज़रा ज़्यादा जाती है तो अदरक ज़रा ज़्यादा लीजिएगा। और लहसुन भी मैंने एक पूरी जो गट्ठी होती है ना तो वो की थी। Two table spoon sorry two teaspoon जो है ये रेड मिर्चें हैं और हाफ़ टी स्पून जो है इसके अंदर हल्दी मसाला है। हल्दी मसाला, उप्स, हल्दी मसाला नहीं मतलब हल्दी है, ठीक है। अब जी ये मैं प्याज फ्राई कर रही हूँ और यहाँ पे मैंने वीडियो को सही वो क्या कहते हैं फास्ट फॉरवर्ड कर दिया, रेस दे दी मैंने इसको कि भाई जल्दी जल्दी भागो, जल्दी जल्दी भागो। और मुझे इतना मज़ा आता है ना, वैसे मेरी अम्मी जो है ना उनका ख्वाब ही रह गया है कि मतलब कभी मैं तेज़ तेज़ हाथ चलाऊँ, तो मेरे ख़्याल में वो मेरी वीडियो देख लें, इसमें मेरे हाथ बड़े तेज़ तेज़ चलते हैं जब मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देती हूँ तो।
खैर ये देखिए इस तरह के फ्राई हो चुके हैं ना, मतलब बहुत अच्छे वाले फ्राई हो चुके हैं। तो इसमें से हम हाफ़ निकाल लेंगे, हाफ़ छोड़ देंगे, ठीक है। इस तरह आपने करना है। अब हाफ़ जो है हम इधर निकाल लेंगे। क्यों निकालेंगे? क्योंकि हमें बाद में जो है ना वो गार्निशिंग करनी होती है हलीम के ऊपर, तो उसके लिए हम इसको ऊपर से डालेंगे। और ये नीचे जो है ना वो टिश्यू मैंने फैला दिया था ताकि ये फिर क्रिस्पी क्रिस्पी से हो जाएं, ठीक है। और बस ये मैं निकाल दिए, बाकी हाफ मैंने छोड़ दिया। और ये देखें, ये मैंने बस इसको इतने ही रहने दिए हैं। अब मैं इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और अब मैं इसके अंदर ये चिकन बोनलेस भी ऐड कर दूँगी। अच्छा, चिकन बोनलेस नहीं है तो कोई मसला नहीं है, आप लोग हड्डी वाला चिकन ऐड कीजिए कर दीजिए, उसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा आता है क्योंकि जो हड्डियां हैं उनका जब जो स्टॉक निकलता है ना वो ज़्यादा फ्लेवरफुल होता है। तो वो जब बाद में आप उसको मतलब गल जाएंगे और आपने उसको वैसे भी रेशे रेशे करना होगा तो बस फिर हड्डियाँ फेंक दीजिएगा। तो ये जो है ना, यानी कोई मसला नहीं है कि अगर आपके पास बोनलेस नहीं है तो हलीम नहीं बन सकती जी। अब इसके अंदर भी मैंने नमक ऐड किया <clears throat> और ये मैंने जो है ना वो हलीम मसाला, मिर्चें, नम हल्दी, ये सब ऐड कर दिया है। <clears throat> और अब जो है मैं इसके अंदर जो है वो शामिल कर दूँगी थोड़ा सा पानी, ताकि ये जो मसाला है ये भुन जाए, क्योंकि आपको पता है हमें बाद में नहीं भूनना। और चिकन में जो है ना आपको मतलब इतना पानी ज़रूर डालना है कि चिकन भी गल जाए और बाद में इसका स्टॉक भी पीछे रह जाए, क्योंकि हमें इसको बिल्कुल खुश्क नहीं करना है। हम वो जो दालें हैं ना वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे इसके स्टॉक के अंदर। ये देखिए अब मैंने कितना ज़्यादा पानी ऐड किया है, इसमें चिकन भी गल जाएगा और ये रह भी जाएगा, ठीक है। इधर ये गल रहा है, इधर मैं आपको दालें दिखा देती हूँ। देखिए इनकी ये कंडीशन है। और ये देखिए मतलब लकड़ी का कोई भी चम्मच घोटना जो कुछ भी है इसी तरह चलाते जाएंगे तो ये दालें जो है ना वो मैश हो जाएंगी। लेकिन अगर आप मेहनत नहीं करना चाहते हैं तो जी ब्लेंडर जिंदाबाद, ब्लेंडर के अंदर डालें, दो दफ़ा चलाएं और जी आपकी दालें गायब, मतलब कि ब्लेंड हो जाएंगी। तो मैं वैसे ही बैठी थी इधर, मोबाइल भी यूज़ कर रही थी, तो मैं इसको घोटती भी रही साथ साथ, ठीक है। अब जी ये देखें, ये जो चिकन है हम निकालें। पहले मैंने तरी उतारने की कोशिश की, पर मैंने कहा कि चल छट परा, ठीक है। बाद में वैसे भी हमें इसको तड़का भी लगाना होता है तो हम तब कर लेंगे। और जी अब ये देखें, ये सब चिकन मैं निकाल रही हूँ।
और मेरा दिल कर रहा था ना, ये जो ये जो स्टॉक था ये इतना मज़े का लग रहा था, मेरा दिल कर रहा था मैं जो है ना इसको ऐसे ही खा लूँ, लेकिन चलो ऐसे नहीं खा सकते थे। बस अब इसके अंदर ये देखिए कितना ज़्यादा स्टॉक है ना। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये दालें जो मैंने ब्लेंड कर दी थी। ब्लेंड नहीं की थी, मतलब घोट ली थी। आप लोगों ने ब्लेंड करना है ब्लेंड कर दीजिएगा, घोटना है घोट लीजिएगा, जो आपको ज़्यादा सही लगता है। अब जी ये चिकन है और इसके इस तरह से रेशे रेशे करते जाना है, कांटे की मदद से, हाथ की मदद से, चॉपर की मदद से, जिस तरह दिल करता है उस तरह इसके रेशे बना लीजिए, ठीक है। और ज़्यादा जो बेस्ट हलीम बनती है ना, मतलब बेस्ट बेस्ट वाली हलीम बनती है, वो बनती है बीफ में या मटन में, क्योंकि आपको पता है बीफ और मटन का रेशा बहुत बहुत अच्छा, बहुत लंबा, जितने बड़े पीसेज उतना लंबा रेशा बन जाता है। लेकिन <clears throat> क्योंकि मतलब नॉर्मली जो है इतना टाइम नहीं होता तो चिकन भी जो है ना मतलब का, बंदा कर लेता है, ठीक है जी। अच्छा, और बहुत सारे लोगों को ये मसला आता है चिकन के साथ बनाने में कि वो कहते हैं कि चिकन की जो है वो स्मेल आती है। तो जब आप उसको घी में डाल के पहले चिकन को भूनते हैं ना, जैसे मैंने भूना था, फिर मसाले डाल के भूनते हैं, तो कभी भी चिकन की स्मेल नहीं आती है। लेकिन अगर आप जो है उसको भूनते नहीं हैं और इसी तरह आप उसको बॉयल करते हैं या कुछ इस तरह से करते हैं चिकन के साथ, तो ज़ाहिर सी बात है कि चिकन ने स्मेल देनी है। लेकिन अगर आप बीफ में वो करते हैं तो फिर आपको ये मसला बिल्कुल भी नहीं आता और बीफ की हलीम हमेशा बेस्ट बनती है। लेकिन क्विक हलीम बनानी है तो चिकन में भी मतलब चल जाती है। ये जी बस ऐसे मैं करती रही, इसको रेशा रेशा करती रही, थोड़ा थोड़ा दरमियान में से खाती भी रही थी, क्योंकि इतना मज़े का ये जो है ना लग रहा था ना, मैंने कहा चल कोई नहीं, थोड़ा थोड़ा खा भी लेते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि आप भाई बंदा खा भी नहीं सकता, ठीक है। और आज मेरा दिन इतना बिज़ी गुज़रा, मैंने सुबह एक रेसिपी रिकॉर्ड की, फिर मैंने अभी फिर एक रेसिपी रिकॉर्ड की, और तो पूरा दिन मेरा बिज़ी गुज़रा। लेकिन बहुत यमी यमी रेसिपीज़ आगे भी आ रही हैं, तो कनेक्टेड रहिएगा आगे के लिए भी। ये देखिए ये कितने ज़्यादा रेशे हो गए हैं और बस इसी तरह रेशा करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं और बस हो जाएगी आपके। और ये बहुत आसानी से, अगर चिकन आपका ठीक से गला है तो ये बहुत आसानी से रेशे हो जाते हैं इसमें। ये देखिए मतलब कोई भी ऐसी कोई मेहनत नहीं करनी पड़ रही। और आप लोग सुनाएं, आप लोगों की तरफ बारिशें हुई हैं नहीं हुई? यहाँ पे तो कोई बारिश भी नहीं हुई और गर्मी भी बड़ी सख्त है भाई। फिर मैंने इसको थोड़ा सा इसके अंदर जो है ना वो जो है ना कूट भी लिया था कि इसके और भी जो है ना ठीक वाले रेशे बन जाए। बस फिर हम इसको ऐड कर देंगे इसके अंदर और फिर इसके बाद जो है ना इस चम्मच को चलाएंगे, थोड़ी देर इसको घोटेंगे इसी तरह, और ताकि ये मतलब सही से जो है ना ये रेशा रेशा वाली हलीम हो जाए।
ठीक है? और जितने बड़े पीसेस आप लेते हैं ना चिकन के, जैसे फुल ब्रेस्ट पीसेस आप ले लेते हैं तो वो और भी अच्छे उसके रेशे आ जाते हैं। लेकिन मेरे पास चूँकि छोटे रेशे थे तो वो भी कोई मसला नहीं है। अब आप देखें कि मतलब इसके अच्छी तरह से जो है ना, ये एक रेशेदार सी हलीम जो है ना वो बन रही है। तो बस इसको इसी तरह घोटते जाना है, घोटते जाना है, घोटते जाओ घोटते जाओ घोटते जाओ, ये वाला काम करते जाना है और आपकी जो हलीम है वो बनती जाएगी। फिर आपने मतलब नोट करना है कि कितनी वाली थिकनेस आपको चाहिए है और मतलब मुझे जितनी थिकनेस चाहिए थी उसके बाद मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया था। ये देखें, आपको रेशे नज़र आ रहे हैं ना चिकन के? ये मैं बार बार आपको ये दिखाने की कोशिश कर रही थी। और मैं जो है ना वो लाइट की जो वो है वो चेंज करी थी बार बार कि मतलब किस तरह से देखा सबसे सही से आपको नज़र आएंगे इसके अंदर के रेशे। अब जो ये कंसिस्टेंसी है ये बिल्कुल ठीक है और बस थोड़ा सा इसको और जो है ना वो हम वो करेंगे मतलब पकाएंगे ताकि इसका जो यानी कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी और थिक हो जाए। फिर बस अब ये हलीम जो है वो हमेशा ज़्यादा ही बनाया कीजिए क्योंकि रोज़ रोज़ कोई भी हलीम नहीं बना सकता, इतनी मेहनत किसी से भी नहीं होती। तो हमने कुछ उस टाइम पे खाई थी, कुछ हमने अम्मी की एक फ्रेंड है उनके घर भेजी थी और इसके अलावा हमने एक पूरा बाउल फ्रीज़ कर दिया। फिर अब आगे कभी हलीम चावल या इस तरह से मतलब होगा ना तो हलीम बनी पड़ी होगी, चावल तड़के वाले बनाएंगे, हलीम डालेंगे और खा लेंगे, ठीक है। तो कोई मसला इसमें नहीं बनेगा, मतलब बाद में कोई नहीं करनी पड़ेगी। और दूसरी साइड पे बस मैं जो है ना वो तड़का तैयार करी थी। इसके अंदर मैंने हल्दी और चिली फ्लेक्स डाली और ऑयल गरम किया, ये डाला और बस ऑयल इसके ऊपर डाल दिया। तो ये जी हमारा एक अच्छा सा इसका तड़का तैयार हो गया, ठीक है। कुछ भी ज़ाया नहीं करते। और इसके अंदर जो तड़का बचा था वो भी इसके अंदर थोड़ा सा ये डाल के ना हलीम तो इसके अंदर डाल दिया तो जी हो गया। अब जी हमारी हलीम तैयार है और अब हम इसको सर्व करते हैं और अब मैं दिखाऊंगी कि इसको सर्व किस तरह से करना है। अब इसको हल्का हल्का मिक्स कीजिएगा, तड़का लगाने के बाद मतलब ऑयल ऐड करने के बाद इसको ज़्यादा मिक्सा मिक्सी नहीं करते हैं क्योंकि फिर फ़ायदा क्या जब ऑयल फिर गायब हो जाएगा। अब जी इसके ऊपर कटे हुए लीमू ऐड कर दीजिए, कुछ हरी मिर्चें ऐड कर दें और कुछ जो है ना ब्राउन प्याज ऐड कर दें और कुछ अदरक ऐड कर दें, लेकिन मेरे पास अदरक नहीं थी तो ऐसे भी काम चल जाएगा। और ये नान के साथ बेस्ट लगती है, लेकिन क्या था कि घर में कोई था नहीं और मैदा जो था वो ख़त्म हुआ हुआ था तो मैदा आ नहीं सकता था, नान बन नहीं सकते थे।
तो रोटी फिर हमने तो रोटी के साथ खाई थी और अभी मैं आपको जो है ना खा के भी दिखाऊंगी, आपके मुंह में पानी लाऊंगी, सही है। ये देखिए कितनी मज़े की इसकी जो शक्ल है ना वो नज़र आ रही है और आप लोगों की भी बिल्कुल ऐसे ही बनेगी अगर आप लोग ऐसे ऐसे ही ट्राई करेंगे तो। ये देखें, ये जी इतनी सी ले ली, थोड़ा सा इसके ऊपर जो है ना वो लेमन स्क्वीज़ कीजिए और थोड़ी सी हरी मिर्चें डालें, ठीक है, और सही तीखी वाली हरी मिर्चें लीजिएगा। और फिर अब हम लेते हैं अपनी पहली बाइट और ये बहुत मज़े की बनी थी, ठीक है, मैं बता रही हूँ, मैं फिर फिर बोल रही हूँ कि बहुत मज़े की बनी थी। और आज की भी जो रेसिपीज़ हैं वो भी बहुत ज़बरदस्त बनी हैं। आप लोग जो है वो आगे भी कनेक्टेड रहिएगा, आगे ईद के लिए भी बहुत मज़े मज़े की रेसिपीज़ आने वाली हैं, ठीक है, तो कनेक्टेड रहेंगे तो आपको पता चलता जाएगा साथ साथ। ये जी मैं खा रही हूँ और आप लोग बस देख के इंजॉय कीजिए, मैं खा के इंजॉय करती हूँ, ठीक है। और हलीम हो गया और निहारी तो नहीं, खैर निहारी तो उसी टाइम ही खा ली जाती है, मतलब थोड़ी सी बनाए तो अच्छी बनती है। और इसके अलावा और क्या, कढ़ी पकौड़ा, इस तरह की जो चीज़ें होती है ना, ये मतलब एक ही दफ़ा आप लोग बना के तो फ्रीज़ कर दिया कीजिए, क्योंकि इन पे बड़ी मेहनत लगती है, रोज़ रोज़ ये चीज़ें नहीं बनाई जा सकती। तो जब भी किसी का दिल करे बस निकालें, डिफ्रॉस्ट करें, गरम करें, खा लें, मसला ही नहीं। ये देखिए, ये इसकी फ़ाइनल लुक थी। उम्मीद करती हूँ कि आज की जो रेसिपी है वो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और अगर बहुत से भी बहुत अच्छी लगी है तो फिर मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। और अब मैं कह रही हूँ कि thanks for watching and अल्लाह हाफिज़।